कि अजय को स्वागत है आपका आधियोगा संत के चैनल पर दोस्तों आज हम बात करें के स्वास्त की अबधारनाव के बारे में जानेंगे की स्वास्त की अबधारना क्या है तो आई शुरू करते हैं स्वास्त की अबधारनाओं के बारे में दोस्तो इस संसार में प्राकिर्तिक का स्वभाव है कि वह सभी जीव जन्तुओं को किस परकार से ठीक रखना है वह जानती है पर हम मानव बहुत चल्दी ही अधीर हो जाते हैं इस संसार में देव दुरलव मानव सरीर को स्वास्त रखने रखे बिना कोई भी वेक्ति अपने अंतिम लक्ष तक नहीं पहुँच पाता है इस संसार में कर्म, ज्यान, भक्ती, उपासना और चतुर्थ पुरसार्थ जैसे धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष के ये सभी साधन स्वास्त जीवन में ही संभग है लेकिन आज जीवन की भाग दोड़ और विलासिता या इंद्रियों के सुख के पीछे इंसान अंधा होकर के दोड़ रहा है तथा अप्राकिर्थिक आहार बिहार नकारात्मक सोच बिचार के कारण मानसिक तनाव वबिमारियों का सिकार बनता जा रहा है तथा इन सभी रोगों को स्वयम ही बढ़ावा दे रहा है जो इस खूपसुरक जीवन को शणिक सुख के लिए बरवाद करने पे तुल जाता है और अपने भाग को कोस्ता है दूसरे पर इंजाम लगाता है खुद से ये नहीं सूचता कि यदि प्राकिर्तिक जीवन जीया जाए और अपने खान पान और अहार बिहार रहन सहनेवं विचारों पर संयम रखे और प्राकिर्तिक के नियम उनुसार जीवन यापन करे तो व्यक्ति अच्छा जीवन जी सकता है तथा सुनहरा जीवन हो स तथा कई रोगों से वह मुख्त रह सकता है और अपने और दूसरे लोगों के लिए उसी परकार कि इसी परकार है कि जिस तरह से हम अपने अंदर मन में धारना बनाते हैं स्वास्थ के प्रती वैसे ही हमारा सरीर भी उसी परकार से अनुसरन करता है क्योंकि कहते हैं जैसा अन्य वैसा मन और जैसा बिचार होता है वैसा ही सरीर बनता चला जाता है और हम कई रोगों को गलत समझ बैठते हैं और उन रोगों को बारे में जानने की कोशिस नहीं करते हैं और और समय ही अपना जीवन नश्ट करने पे तुल जाते हैं सबसे पहले हमें अपने रोगों के बारे में जानना चाहिए यदि आपको कोई रोग हुआ है तो आप ये सोचिए कि आपको ये रोग क्यूं हुआ है इसके पीछे कारण क्या है और पहले आपको ये रोग क्यूं नहीं हुआ था और अब क्यूं हुआ यदि आप अपने बारे में जानने लग जाएंगे सूचने लग जाएंगे और अपने रोग अपने सरीर और स्वास्त के प्रति सचेत हो जाएंगे तो जाहिर सी बात है कि आप किसी भी रोग से मुक्त रह सकते हैं तो दोस्तु इस परकार आप अपने स्वास्त को अच्छे से बनाईए और समझंग और जानिये कि आखीरी जिसका कारण क्या है इस रोग के क्या कारण है उस कारण को ठीक कीजिए ना कि इस रोग को ठीक कीजिए तो दोस्ते यदि यह जानकारी आपको अच्छे लगी हो तो इस चैनल को लाइक कीजिए शेर कीजिए और कमेंट कीजिए और यदि आप इस चैनल पर नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए तथा और नोटिफिकेशन घंटी दबा लिजिए मिलते हैं अगली वीडियो में नए जानकारी के साथ